नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel bhakti gyan tyohar में स्वागत है। आज मैं आपको पितरों और पीपल से जुड़ी एक कथा सुनाने जा रही हूँ। अगर आपको ये कथा पसंद आई तो कमेंट बॉक्स में पितृदेव की जय अवश्य लिखिए। साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर कीजिए, जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। बहुत समय पहले की बात है, किसी गांव में एक किसान रहता था जिसका नाम रामू था और उसकी पत्नी का नाम कमला था। रामू खेती करके अपना घर चलाता था। रामू की कोई संतान नहीं थी। दुर्भाग्यवश रामू के जब भी कोई संतान होती तो वह अकाल मृत्यु को प्राप्त हो जाती। इस तरह रामू के छह पुत्र हुए और छहों पुत्रों की मृत्यु हो गई। इस दुख के कारण रामू व उसकी पत्नी हमेशा दुखी रहा करते थे। धीरे धीरे समय बीतता है और रामू और कमला बढ़ती उम्र के साथ और दुखी रहने लगते हैं। अब ऐसा समय आ गया कि रामू के पास जो भी जानवर थे उन्होंने दूध देना बंद कर दिया और खेतों में भी उपज बहुत कम होने लगी। एक के बाद एक दुख आने से रामू और उसकी पत्नी बहुत दुखी रहने लगे। रामू और उसकी पत्नी उदास खेत पर बैठे थे तो रामू की नजर खेत पर लगे पीपल पर गई। पीपल का पेड़ सूख गया था। एक बार रामू और कमला पीपल के पेड़ के नीचे बैठकर अपने ऊपर आए एक के बाद एक दुखों के बारे में बात कर रहे थे। संतान खोने का दुख तो था ही, लेकिन इन संकटों से उनका मन बहुत ही दुखी हो गया था। वो दोनों बातें करते करते जोर जोर से रोने लगे। उधर से एक महात्मा गुजर रहे थे। जब महात्मा ने रोने की आवाज सुनी तो महात्मा ने सोचा कि ऐसा क्या दुख है जो स्त्री और पुरुष साथ साथ रो रहे हैं। यह सोचकर महात्मा उन दोनों पति पत्नी के पास गए। रामू और कमला ने जब महात्मा को देखा तो वे हाथ जोड़कर खड़े हो गए और महात्मा को प्रणाम किया। तब महात्मा ने पूछा कि तुम दोनों क्यों रो रहे हो? तब रामू ने बताया कि हम दोनों कई वर्षों से संतान का दुख झेल रहे हैं और अब न हमारे जानवर दूध देते हैं, न ही खेतों में कुछ होता है। यह दुख हमसे झेला नहीं जाता। रामू ने सारी बात उन महात्मा को बता दी। उनकी ये दशा देखकर महात्मा बोले, तुम चिंता मत करो, सब ठीक हो जाएगा। तुम्हारे खेत पर लगा ये पीपल का पेड़ ही तुम्हारे दुखों का नाश करेगा। आज के बाद तुम रविवार का दिन छोड़कर अन्य सभी छह दिन इस पीपल को दूध, जल, तिल से सींचना तथा शाम के समय छहों दिन पीपल के नीचे तेल का दीपक जलाना और सातवें दिन रविवार को पीपल पर जल चढ़ाने के बजाय दूध मिश्रित जल सूर्य भगवान को अर्पित करना।
ऐसा करने से तुम्हारे ऊपर आया संकट कट जाएगा। ऐसा कहकर वो महात्मा वहां से चले जाते हैं। रामू और उसकी पत्नी ने महात्मा के कहे अनुसार उस पीपल के पेड़ को सींचना शुरू कर दिया और शाम को वो पीपल के नीचे तेल का दीपक जलाने लगे। देखते ही देखते रामू के कष्ट दूर होने लगे और वह पीपल का पेड़ भी फिर से हरा भरा हो गया। खेतों में फसल लहलहाने लगी और रामू के पशुओं ने भी दूध देना शुरू कर दिया। धीरे धीरे समय बीता। एक वर्ष के अंदर ही रामू के यहाँ फिर से एक पुत्र ने जन्म लिया। अब रामू और उसकी पत्नी बहुत खुश थे। उनके जीवन में आए सारे दुख खत्म हो गए। उनके घर में सुख समृद्धि व संतान का वास हो गया। एक दिन रामू और उसकी पत्नी को फिर से उन महात्मा के दर्शन हुए। उन्होंने अपने पुत्र सहित उन महात्मा को प्रणाम किया और कहा कि आपके ही आशीर्वाद से हमें संतान और सभी सुख प्राप्त हुए हैं। तब महात्मा बोले, ये मेरा आशीर्वाद नहीं है, बल्कि तुम्हारे पितरों का आशीर्वाद है, जिनका दोष तुम्हें लगा हुआ था। पितृदोष होने पर घर में संतान नहीं होती, कर्ज होने लगता है, घर से लक्ष्मी चली जाती है और दरिद्रता का वास हो जाता है और अकाल मृत्यु का भय बना रहता है। इसलिए हमेशा अपने पितरों को खुश रखें तथा पीपल की पूजा करें। पितरों की शांति के लिए पीपल की पूजा सर्वोपरि बताई गई है। इसलिए प्रत्येक मनुष्य को पितरों की शांति के लिए पीपल को जल अर्पित करना चाहिए। जब पितृ प्रसन्न होते हैं तो मनुष्य पर कोई संकट नहीं आता और उनके जीवन में खुशहाली बनी रहती है। तो हे पीपल देवता, जैसे आपने इन किसान दंपत्ति पर अपनी कृपा की, वैसे ही अपने सभी भक्तों पर अपनी कृपा सदा बनाए रखना। जय हो पीपल देव की, जय हो पितृदेवों की। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। साथ ही मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। धन्यवाद दोस्तों।